नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर के बिष्णुपुर में गुरुवार को हिंसा हुई। भीड़ और सुरक्षा बलों के बीच हुई मुठभेड़ में 19 लोग घायल हो गए। भीड़ ने इंडिया रिजर्व बटालियन के हेडक्वार्टर पर भी हमला किया और यहां से ए के फोर्टी सेवन राइफलें और घातक सीरीज की असाल्ट राइफलें लूट ली। लोग यहां से 19,000 बुलेट्स भी ले गए। बिष्णुपुर के कांगवई और फुकचाओ में उपद्रवियों को संभालने के लिए आर्मी और आरएएफ ने आंसू गैस का इस्तेमाल किया। भीड़ में महिला और पुरुष दोनों शामिल थे। यहाँ कर्फ्यू में दी गई ढील अब बंद कर दी गई है। पिछले 24 घंटे में पूरे मणिपुर में 347 लोगों को हिरासत में लिया गया है। मणिपुर में 3 मई से कुकी और मैतेई समुदाय के बीच हिंसा जारी है। हिंसा को इक्यानवे दिन बीत चुके हैं, मगर हालत अभी भी सामान्य नहीं है। हिंसा में अब तक 160 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 1000 से ज्यादा लोग घायल हैं। 3 अगस्त को बिष्णुपुर और चूराचांदपुर जिलों के बीच की सीमा पर फोगाकचाओ इखाई में 500-600 लोगों की एक भीड़ भी इकट्ठा हो गई। भीड़ को तितर-बितर करने के लिए सुरक्षा बलों ने आंसू गैस के गोले दागे और करीब 25 लोग मामूली रूप से घायल हो गए। पुलिस के बयान में कहा गया, पिछले 24 घंटे के दौरान विभिन्न स्थानों पर गोलीबारी और अनियंत्रित भीड़ के जमा होने की छिटपुट घटनाओं के साथ राज्य में स्थिति अभी भी अस्थिर और तनावपूर्ण है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।